राधे राधे ks3 Radha Krishna Shringar में आपका स्वागत।
दोस्तों, आज हम हमारे Kanha ji के लिए सेवन डिफरेंट डिज़ाइन के Sleepers Khadaoo बनाएंगे। इस तरह के ये हमने बिल्कुल ही अलग डिज़ाइंस बनाई हैं। सब डिज़ाइंस एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट हैं। उम्मीद है आपको पसंद आएंगे। ये हमने ये जो अपने Kanha ji के लिए हम Khadaoo बनाएंगे, उसके लिए हमने यहाँ पर ग्लिटर शीट पर फॉर्म की ग्लिटर शीट है, इस पर इसे ड्रॉ कर लिया है, ठीक है। ये हम इसे कट कर लेंगे। ड्रॉ करने के लिए हमने ये इस तरह से पहले तो ये हार्ड पेपर पर इसको कट कर लिया, ठीक है। एक बार तो हम इस तरह से रखेंगे और एक बार इसको इस तरह से रखेंगे, ठीक है, जिससे दोनों पैरों के लिए ये बन जाए। स्लीपर बनाने के लिए हमने एक ग्लिटर शीट से स्लीपर कट कर ली है, ठीक है, ब्लू कलर का, और ये दो स्टेप कट कर लिए हैं ब्लू कलर के, और एक बाहर साइड्स में लगाने के लिए, चारों तरफ लगाने के लिए सिल्वर ग्लिटर की पट्टी कट कर ली है। अब सबसे पहले तो हम ये मिड वाली लगा देंगे दोनों। इसके लिए हम इस तरह से दोनों स्टेप को इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पर रख के मिड में यहाँ पर एक होल कर लेंगे पहले। ये हमने होल किया हुआ है, ठीक है। अब इन्हें इस तरह से इसमें से निकाल देंगे ऐसे, ठीक है। इन्हें थोड़ा सा बाहर निकालेंगे दूसरी तरफ, जिससे इसमें मजबूती से लगी रहे, ठीक है। अब हम इसे एक स्टेप को यहाँ पर, ये जो कर्व आ रहा है, शेप आ रही है स्लीपर में, इससे थोड़ा सा नीचे यहाँ पर होल करेंगे, ठीक है, थोड़ा बड़ा इस तरह से। अब इसे यहाँ पर डाल देंगे स्टेप को दूसरी साइड, ठीक है। अब ऐसे ही सेम इसके सामने एक और होल करेंगे और थोड़ा सा हमें किनारे से अंदर की तरफ करना है होल, जिससे ये हमारी स्टेप, ये जो फॉर्म है, ये फटे नहीं, ठीक है। इसे इस तरह से कर लेंगे। हमने जो इस पर फेविकॉल लगा लिया है पूरी शीट पर, उससे देखिए ग्लिटर बिल्कुल भी छुट नहीं रहा है, नहीं तो ये इतना काम करते में ही ये पूरा झड़ चुका होता अगर हम फेविकॉल नहीं लगाते तो, ठीक है। अब ये इस तरह से हमने इस पर फैब्रिक ग्लू लगाया था, ठीक है। ये इस तरह से अब हमने इस पर लगा दिया। अब हम चारों तरफ ये फैब्रिक ग्लू लगाकर इस तरह से फैब्रिक ग्लू लगाएंगे और इसे स्टेप को यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। इस तरह से चारों तरफ इसे थोड़ी देर पकड़े रहेंगे और इसे चारों तरफ लगा देंगे। ये हमने इस तरह से लगा लिया है, ठीक है, चारों तरफ। और ये हमने ग्लिटर का एक फ्लावर रेड कलर में कट कर लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, इस तरह से एक पैन लेंगे जिसमें आगे होल हो और इसे इस तरह से इस पर प्रेस कर देंगे, ठीक है, इस तरह से, जिससे इसमें ये मुड़ी हुई इस तरह की शेप आ जाए, इसे इस तरह से पकड़ के, ठीक है। अब इसमें एक स्मॉल सिल्वर कलर का बीड्स लगा देंगे मिड में ऐसे। अब स्लीपर पे थोड़ा सा ग्लू लगाकर इसे इस तरह से इस पर लगा देंगे, ठीक है। ये फ्लावर लग गया है और ये हमारी फर्स्ट डिजाइन बनकर कंप्लीट हो गई है, ठीक है। इस तरह से पिंक कलर का ग्लिटर शीट का कट कर लिया है स्लीपर शेप में, ठीक है। और ये हमने गोल्डन कलर की ये एक पट्टी कट कर ली है और दो ये स्टेप के लिए कट कर ली है। ये थोड़ी सी हमने चौड़ी कट की है और ये थोड़ी पतली कट की है। इस तरह से ये हम ये, ये स्टोन की पट्टी है, इसे हमने इस तरह से कट कर लिया है। फोर पीसेस हम यहाँ पर लगा देंगे और थ्री यहाँ पर। ये देखिए, ये हमारी सेकंड डिजाइन बनकर कंप्लीट हो गई है।